Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। तो दोस्तों आप लोग सोच रहे होंगे कि आज दो दो सर यहाँ पे क्यों दिख रहे हो, और जिनको नहीं पता है मैं बताना चाहूंगा कि ये है हमारे अभिषेक सर, ठीक है, और ये जनरली ट्वेल्थ स्टैंडर्ड को बायोलॉजी पढ़ाते हैं, ठीक है। आपने देखा भी होगा, अगर बाई चांस आपने गलती से ट्वेल्थ के बायोलॉजी के वीडियो पे क्लिक किया होगा तो अभिषेक सर का चेहरा दिख गया होगा। और हमने बीच बीच में काफी सारे लाइव सेशन भी किए हैं टीचर्स डे के दिन एंड बाकी हमने बीच बीच में किया था, तो आपने अभिषेक सर को तो देखा होगा। तो ये अभिषेक सर है, बायोलॉजी पढ़ाते हैं, ठीक है। लेकिन आज के वीडियो में ये क्या कर रहे हैं दोस्तों, सबसे पहली बात, जैसा कि आप जानते हो कि हमारे टेंथ स्टैंडर्ड का जो पूरा सिलेबस है हमने पिछले साल ही कंप्लीट करा दिया था, चाहे वो साइंस हो, चाहे वो मैथ्स हो, इंग्लिश ग्रामर हो या फिर सोशल स्टडीज हो, पूरा कंप्लीट है। हमारे व्हाइट बोर्ड वाले वीडियोस प्रेजेंट है, और जो नए वीडियोस है डिजिटल बोर्ड के ऊपर जो हम बना रहे हैं, दोबारा से आप लोग को पढ़ा रहे हैं ना, उसके भी बेहतरीन तरीके से वीडियोस आ रहे हैं, चाहे वो मैथ्स हो चाहे वो साइंस हो, करेक्ट है। अब बेसिकली हुआ ये कि आप जानते हो कि इतने सारे स्टैंडर्ड को हम पढ़ाते हैं और बेसिकली मैं ही पढ़ाता हूं ज्यादातर, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक हम पढ़ा रहे हैं, तो काफी ज्यादा लोड है मेरे ऊपर। मैथ्स का तो अकेला ऑलरेडी मैंने ही संभाला हुआ है। तो यहां पे मैंने अभिषेक सर से रिक्वेस्ट किया कि जो टेंथ स्टैंडर्ड का जो साइंस टू सब्जेक्ट है, जो, जो, जो कि बायोलॉजी के ऊपर ही बेस होता है, तो उसका जो सेकंड चैप्टर है और भी फिलहाल में जो थर्ड चैप्टर है, फिलहाल में मैंने अभिषेक सर के हाथ में दे दिया है और सर को रिक्वेस्ट करके बोला है कि सर आप सेकंड चैप्टर और थर्ड चैप्टर अपने बच्चों को पढ़ा दो यार। तो यार मैं आपसे रिक्वेस्ट ये करना चाहता हूं कि जो सेकंड चैप्टर है टेंथ स्टैंडर्ड के साइंस टू लिविंग ऑर्गेनिज्म वाला, life processes in living organism part one और life processes in living organism part two, ये दोनों ही चैप्टर फिलहाल में अभिषेक सर स्टार्ट करने जा रहे हैं। बस आप लोग से एक ही उम्मीद है कि आप वीडियो देखो पहले, डायरेक्ट जज मत करना कि अभिषेक सर ऐसा है वैसा है, एक बार वीडियो देखो कैसा पढ़ाते हैं वो देखो, बेस्ट लगेगा आप लोग को, अपने आप पसंद आ जाएगा, क्योंकि यार हमारे jrtutorials में जो भी है ना वो बेस्ट से भी बेस्ट है। तो एक बार पढ़ के देखो, काफी अच्छा लगेगा। तो आज मैं अभी इसी के साथ जा रहा हूं, अभिषेक सर को माइक दे रहा हूं, अभी सर लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है, आप अच्छे तरीके से देखो और जितना हो सके प्यार देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, ठीक है। Thank you. चलो अभिषेक सर अभी आप ले लो।
Thank you Rahul sir इस अपॉर्चुनिटी देने के लिए, मुझे इतने प्यारे बच्चे देने के लिए। तो पहले मैं माइक लगा लेता हूँ। सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूँ एक बार फिर आपके प्यारे चैनल jrtutorials में। जैसा कि राहुल सर ने आपको ऑलरेडी बता दिया, मेरा नाम अभिषेक है, बस छोटा सा इंट्रो, ठीक है। मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ टेंथ का जो साइंस टू सब्जेक्ट है, ठीक है, टेंथ स्टैंडर्ड का जो साइंस टू सब्जेक्ट है उसका सेकंड लेसन। क्या नाम है सेकंड लेसन का? Life processes in living organism part one, ठीक है, life processes in living organism part one. और आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं लेक्चर नंबर वन, ठीक है। तो मैं आपको ये लेसन और अगला जो नेक्स्ट लेसन है वो प्रोबेबली आपको पढ़ाने वाला हूं, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। ये जो लेक्चर है जनरली हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं क्या होता है लाइफ प्रोसेसेस, ठीक है। एक ऑर्गेनिज्म के बॉडी में कौन-कौन सी चीजें चलती है, एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी में कौन-कौन सी चीजें चलती है जिसकी वजह से एक ऑर्गेनिज्म अलाइव रह पाता है। अब आप सबको एक बात एक सबको पता होगी कि हम जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो सारे सेल से बने हुए हैं, पता है सबको, ठीक है।
जितने भी ऑर्गेनिज्म वो सारे किससे बने हुए हैं? सेल से बने हुए। Cell is a structural and functional unit, ठीक है। सेल क्या है? स्ट्रक्चरल, मतलब हमारा जो स्ट्रक्चर है, हमारा जो मेरा जो स्ट्रक्चर है, आपका भी जो स्ट्रक्चर है वो किससे बना आ रहा है? सेल से ही आ रहा है। और साथ ही साथ आपके बॉडी में जितने भी फंक्शंस हो रहे हैं ना, जितने भी प्रोटीन फॉर्म्स हो रहे हैं, जितने भी जितनी चीजें हो रही है, वो सब कुछ किससे हो रहा है? सेल्स की वजह से हो रहा है। So cells are the structural and functional unit of organism, ठीक है। इन सेल से आगे चल के क्या फॉर्म होता है? सबको पता है, सब लोग मेरे साथ आंसर दे रहे होंगे। इन सेल्स से आगे चल के क्या फॉर्म होता है बच्चों? इन सेल्स से आगे चल के फॉर्म होता है टिश्यू। क्या फॉर्म होता है? टिश्यू, ठीक है। टिश्यू क्या होते हैं? टिश्यू आर, टिश्यू को हम लोग क्या कहते हैं? Tissues are those group of cells, ठीक है। Tissues are those group of cells जो एक सिमिलर सा फंक्शन करते हैं। ये बात बहुत ही ज्यादा जरूरी है, सिमिलर सा फंक्शन। सिमिलर सा फंक्शन मतलब क्या कि बहुत सारे ऐसे मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स भी होते हैं, ठीक है। आप लोग जब आगे चल के किंगडम एनिमेलिया पढ़ोगे ना, शायद सिक्स्थ या सेवेंथ लेसन है आपका, तो उसमें भी आप ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी देखोगे जो मल्टी सेलुलर तो है, ठीक है, बहुत सारे सेल्स है जिनके पास, बट बच्चों वो टिश्यू फॉर्म नहीं कर पाते। ऐसा क्यों? क्योंकि वो उनके पास मल्टी सेलुलर तो है, बहुत सारे सेल्स है, ठीक है, पर ये सारे के सारे सेल्स, ठीक है, ये सारे के सारे सेल्स क्या कर रहे हैं? एक साथ काम नहीं कर रहे हैं, इंडिविजुअली काम कर रहे हैं, ठीक है। तो टिश्यू का मतलब क्या होता है कि the group of cells which perform same function, specific function. जैसे फॉर एग्जांपल मेरे जो लंग्स है, ठीक है, वो रेस्पिरेशन का काम कर रहे हैं, तो अगर मैं मेरे लंग्स को निकाल दूं, अगर मैं मेरे लंग्स को बाहर निकाल दूं, तो क्या मेरे मैं स्किन से रेस्पिरेशन कर सकता हूं? बिल्कुल नहीं कर सकता। तो मेरा एक जो स्पेसिफिक फंक्शन है वो एक स्पेसिफिक टिश्यू को दिया हुआ है, ठीक है। These are the tissues. फिर टिश्यूज से आगे चल के फॉर्म होता है organ system, sorry organ form होता है, ठीक है। टिश्यूज से आगे चल के क्या फॉर्म होता है? ऑर्गन। बड़े सारे टिश्यूज एक साथ मिल जाते हैं और क्या बना देते हैं? ऑर्गन बना देते हैं। फिर ये ऑर्गन आगे चल के क्या बनाता है? ऑर्गन सिस्टम। जैसे बहुत सारे सिस्टम्स आपने पढ़े होंगे आज तक, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम। अब डाइजेस्टिव सिस्टम में बहुत सारे ऑर्गन्स लगते हैं, जैसे माउथ आपका एक ऑर्गन है, ठीक है। सबसे आप जब खाना खाते हो डाइजेस्टिव सिस्टम में, तो जब खाना खाते हो तो कहां जाता है वो? सबसे पहले माउथ में जाता है, फिर माउथ से लैरिंग्स, ठीक है, फिर उसके बाद ओसोफेगस, ओसोफेगस जाता है ना, एक पाइप है छोटी सी, उसमें पेरिस्टालिसिस चलता रहता है, ऐसे धीरे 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 वो खाना कहाँ जाता है? फिर स्टमक में जाता है, तो स्टमक इज ऑर्गन, ठीक है। फिर स्टमक में क्या होता है? डाइजेशन, डाइजेशन होता है, बहुत सारे डाइजेस्टिव ग्लैंड सिक्रीट होते हैं, पेप्सिनोजेन होता है, एचसीएल होता है, ये सारी चीजें सिक्रीट होती है किसमें? आपके स्टमक में सिक्रीट होती है। और उसके बाद जैसे ही डाइजेशन हो जाता है, डाइजेशन का मतलब क्या कि उस फूड के अंदर जो फूड आपने खाया हुआ है ना, उस फूड के अंदर जितने भी न्यूट्रिशन है, क्या है, जितने भी न्यूट्रिशन है, वो जो स्टमक का वॉल्स है ना, स्टमक की जो वॉल्स होगी वो क्या करेगी, उस चीज को एब्जॉर्ब कर लेगी, ठीक है। और बाकी जो वेस्ट चीजें हैं वो क्या करेंगी, उसको आगे वाले पाइप्स में भेज देंगी। फिर आगे कौन सा पाइप होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन। फिर स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद लार्ज इंटेस्टाइन, और उसके बाद क्या आता है? एनस, जिसके जिसके थ्रू हमारा जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो हमारे बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो आप देख रहे हो, मतलब एक ऑर्गन सिस्टम में, जैसे मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम बताया, तो उसमें बहुत सारे टाइप के क्या आ जाते हैं, ऑर्गन्स आ जाते हैं। इतनी बातें क्लियर है? तो बहुत सारे ऑर्गन्स को मिला के क्या बनता है? ऑर्गन सिस्टम मिलता है। और सारे ऑर्गन सिस्टम को अगर मैं मिला दूं, ठीक है, सारे ऑर्गन सिस्टम को अगर मैं क्या करूं, मिला दूं, तो उससे बनता है एक ऑर्गेनिज्म। क्या बनता है?
एक ऑर्गेनिज्म। तो ऑर्गेनिज्म का मतलब समझ में आपको, एक ऐसा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर कितने सारे बड़े सारे टाइप के क्या चल रहे हैं, सिस्टम चल रहे हैं। तो मैं आपको बताऊंगा इस लेसन में हम लोग को पढ़ना है कि ये जितने भी सिस्टम है ना बच्चों, जितने भी सिस्टम है सबको करने के लिए क्या चाहिए बच्चों, एनर्जी चाहिए, ठीक है। बिना एनर्जी के आप कोई चीज थिंक भी नहीं कर सकते, ठीक है। आप अपना हाथ है ना, ये ये मैं पेंसिल भी ऐसे यहां से घुमा नहीं सकता, ये मेरा मार्कर भी यहां मैं घुमा नहीं सकता विदाउट एनर्जी। तो आपको चाहिए एनर्जी। अब ये एनर्जी मिलती कहां से है, ठीक है। अब आप लोग बोलोगे कि सर खाना खाने से एनर्जी मिलती है, तो एक्चुअल में इसका प्रोसेस कैसे होता है वो हम जरा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे इस लेक्चर में। एक छोटा सा लेक्चर होने वाला है, ज्यादा बड़ा इसको लेक्चर हम लोग नहीं करने वाले, इंट्रोडक्शन लेक्चर है। तो आओ मैं आपको बताता हूं कि एनर्जी आखिरकार बनती कैसे है ऑर्गन सिस्टम्स में, ठीक है। एनर्जी बनती है सेल के अंदर, ठीक है। जितने भी सेल्स होते हैं ना, सेल्स, उनके अंदर एनर्जी का फॉर्मेशन होता है। तो फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल ये मेरी एक बॉडी का सेल है, क्या है ये, एक मेरे बॉडी का सेल है। अब इस सेल के अंदर एनर्जी का फॉर्मेशन होने वाला है। तो फॉर्मेशन कैसे होने वाला है, इसके अंदर एक रिएक्शन चलती है, ठीक है। इसके अंदर क्या चलती है, एक रिएक्शन चलती है। फॉर एग्जांपल मैंने कार्बोहाइड्रेट खाया, अब कार्बोहाइड्रेट किसमें मिलता है, आपके चावल में मिलता है, ठीक है। जितने भी सीरियल्स होते हैं, सीरियल्स मतलब क्या, जितने भी दाल वाले प्रोडक्ट होते हैं उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट मिलता है, मिल्क में कार्बोहाइड्रेट मिलता है, एग में कार्बोहाइड्रेट मिलता है, ये सारी चीजें, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने कार्बोहाइड्रेट खाया, तो कार्बोहाइड्रेट का एक सिंपल सा फॉर्म में लेता हूं ग्लूकोज। क्या लेता हूं, ग्लूकोज। तो ग्लूकोज किसके अंदर रहेगा, सेल के अंदर रहेगा। सेल ग्लूकोज किसके साथ रिएक्ट करेगा, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा। किसके साथ रिएक्ट करेगा, ऑक्सीजन के साथ करेगा। और ये ऑक्सीजन क्या करेगा, इस ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज कर देगा, ठीक है। इस ग्लूकोज को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। और यहां पे कुछ चीजें फॉर्म होती है, कुछ कौन कौन सी चीजें फॉर्म होती है, एक तो हमारा मेन सोर्स एनर्जी, ठीक है। इसी एनर्जी से हम लोग अपने सारे काम करने वाले हैं। तुम्हें जो, जो भी तुम पढ़ रहे हो, ठीक है, जो भी काम कर रहे हो, वो सारी चीजें किसकी वजह से हो रही है, इस एनर्जी के वजह से ही हो रही है। और ये कहां पे फॉर्म हो रहा है, इस सेल के अंदर। कैसे फॉर्म हो रहा है वो हम लोग समझ रहे हैं। तो ग्लूकोज था, ग्लूकोज किसके साथ ऑक्सीडाइज हुआ, ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीडाइज हुआ, और वो क्या बनाया, एनर्जी बनाया। साथ ही साथ इसके अंदर कुछ बाय प्रोडक्ट भी फॉर्म होते हैं। अब आपने केमिस्ट्री, केमिस्ट्री तो नहीं, आपने अभी आपको केमिस्ट्री है नहीं ना, लेकिन अगर आपने साइंस वन पढ़ा होगा तो साइंस वन में कुछ केमिकल रिएक्शंस होते हैं। केमिकल रिएक्शन पता है, तो इस साइड वाला जो केमिकल रिएक्शन होता है उसे हम लोग रिएक्टेंट कहते हैं, और रिएक्टेंट से आगे चल के प्रोडक्ट बनता है। लेकिन प्रोडक्ट के साथ साथ कभी कभी कुछ बाय प्रोडक्ट भी निकल जाता है जो हमारे काम का नहीं होता, ठीक है। तो ये तो हमारा प्रोडक्ट बन गया एनर्जी, लेकिन इसके साथ साथ कुछ बाय प्रोडक्ट भी मिलता है। कौन से बाय प्रोडक्ट होते हैं, ये होता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। कौन सा बाय प्रोडक्ट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, साथ ही साथ H2O, और क्या मिलता है, H2O। H2O मतलब क्या होता है, वाटर, ठीक है, सबको पता है ना, H2O मतलब क्या होता है, वाटर। अब सवाल यह है कि इस सेल्स के पास, ठीक है, इन सेल्स के पास ये ग्लूकोज आया कहां से, ये ऑक्सीजन आया कहां से, ये हम लोग को जनरल सा इंट्रोडक्शन देखना है, ठीक है। हमारे बॉडी के अंदर जितने भी सिस्टम्स है, जितने भी सिस्टम है, सिस्टम्स है, वो सारे के सारे एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। वो सारे के सारे क्या कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट कर रहे हैं। तो मैं अभी आपको बताऊंगा कि ये इस सेल के अंदर ये ग्लूकोज कहां से आया, इस सेल के अंदर ये ऑक्सीजन कहां से है। तो देखो, ग्लूकोज आता है डाइजेस्टिव सिस्टम से। फॉर एग्जांपल आपने कुछ खाना खाया, ठीक है, आपने कुछ खाना खाया, वो खाना कहाँ गया, स्टमक के अंदर गया। तो for example this is the stomach, ठीक है, आपके स्टमक के अंदर खाना गया और ये खाना, ये जो यहाँ पे जो न्यूट्रिशन प्रेजेंट था इस फूड में, जो जितना भी न्यूट्रिशन प्रेजेंट था वो स्टमक की वॉल ने क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है, स्टमक की वॉल ने क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया। अब इसी स्टमक के वॉल के बाजू में साइड में, साइड साइड में क्या प्रेजेंट थी, ब्लड वेसल्स, ठीक है। अब ब्लड वेसल्स हर जगह प्रेजेंट है हमारे बॉडी में, हर एक जगह पे क्या प्रेजेंट है, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट है। तो यहां पे क्या प्रेजेंट होंगी, ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगी। अब ट्रांसफ्यूजन के थ्रू ये जितने भी ब्लड वेसल्स के जितने भी फूड थे ये किसके अंदर आ गए, इन ब्लड वेसल्स के आगे। मतलब ये जो ग्लूकोज का मॉलिक्यूल था ये किसके अंदर आ गया, इस ब्लड वेसल्स के अंदर आ गया। अब ये ब्लड वेसल्स हमारे पूरे बॉडी में सर्कुलेट होंगी, तो हमारे पूरे बॉडी में जितने भी सेल्स हैं उनको क्या दे देंगी, ग्लूकोज दे देंगी। तो फॉर एग्जाम्पल यही वाली ब्लड वेसल, ठीक है, यही वाली ब्लड वेसल किधर आई, इस सेल के पास आई, ठीक है, इस सेल्स के पास आई और इसने क्या किया, ग्लूकोज किसको दे दिया, सेल को दे दिया, ठीक है। तो यहां पे कौन कौन सा सिस्टम लगा, एक आपका डाइजेस्टिव सिस्टम, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम से क्या हुआ, आपका जो खाना था वो एब्जॉर्ब हुआ। साथ ही साथ कौन सा सिस्टम लगा, ये कौन सा सिस्टम है, it is a circulatory system. कौन सा सिस्टम है, सर्कुलेटरी सिस्टम। मतलब यहां पे ये जो दोनों सिस्टम मैंने बताया ये एक दूसरे के साथ क्या क्या किया इन्होंने, कोऑर्डिनेट किया। सिंपल सी बात है। तो हमें पता चल गया कि अच्छा ग्लूकोज यहां से आ गया, फिर ऑक्सीजन कहां से आया भाई, तो ऑक्सीजन आया हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम से, ठीक है, हम लोग सांस लेते हैं ना, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम से क्या आया, ऑक्सीजन आया। देखो यहाँ पे नॉर्मल सा हम लोग ने सांस लिया और यहाँ पे आगे चल के हमारे थोरेसिक कैविटी में दो बैग लाइक ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं, कुछ ऐसे से, ठीक है, दो बैग लाइक ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लंग्स कहते हैं, ठीक है। अब लंग्स का काम है ऑक्सीजन को स्टोर करके रखना, ऑक्सीजन को स्टोर करके रखना। अब यहां से, ठीक है, जैसे ही आपने यहां से नोज के थ्रू क्या लिया, ऑक्सीजन को इनहेल किया, ऑक्सीजन को क्या किया, इनहेल किया, वो किसके अंदर चला गया, यहां पे इस बैग में स्टोर हो गया। इस बैग में छोटे छोटे ना पॉकेट्स होते हैं जिसे हम लोग एल्वियोलाई कहते हैं, ठीक है, छोटे छोटे पॉकेट्स जिसे हम क्या कहते हैं, एल्वियोलाई, उसके अंदर ऑक्सीजन जाके स्टोर हो जाता है। अब वापस, ठीक है, वापस जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम इधर से ग्लूकोज लेके जा रहा था सेल के पास, वैसे ही सर्कुलेटरी सिस्टम इस लंग्स के पास आएगा, ठीक है, और वो क्या यहां से क्या लेके जाएगा, ब्लड लेके जाएगा, सॉरी ऑक्सीजन लेके जाएगा, ठीक है। इसके अंदर ऑक्सीजन आया था, ये ऑक्सीजन, ठीक है, ये किसके अंदर ट्रांसफर हुआ, ब्लड के अंदर, इधर ऑक्सीजन आ गया, ठीक है। अब यही वापस, यही ब्लड किसके पास जाएगा, सेल के पास जाएगा, और ये क्या दे देगा, इस सेल को ऑक्सीजन दे देगा। तो दोनों चीजें मिल गई, ठीक है, दोनों चीजें मिल गई, एक हमारा ग्लूकोज मिल गया और एक हमारा क्या मिल गया, ऑक्सीजन मिल गया। जैसे ही सेल को ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिल जाता है, ठीक है, जैसे ही सेल को क्या मिल जाता है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिल जाता है, वो स्टार्ट कर देता है अपनी रिएक्शन, और यहाँ पे क्या फॉर्म हो जाती है, एनर्जी, ठीक है। एनर्जी किस फॉर्म में फॉर्म होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। एनर्जी फॉर्म होती है एटीपी के फॉर्म में, ठीक है, किस फॉर्म में फॉर्म होती है, एटीपी के फॉर्म में। जब हम लोग लेक्चर आगे लेक्चर, दूसरे लेक्चर डालूंगा मैं तो उसमें बताऊंगा एटीपी का स्ट्रक्चर भी बताऊंगा और एटीपी का फुल फॉर्म भी बताऊंगा। अभी एटीपी का नॉर्मल सा फुल फॉर्म बता देता हूं आपको, एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। ये एक केमिकल एनर्जी है, कौन सी एनर्जी है? केमिकल एनर्जी, ठीक है। एक केमिकल फॉर्म की एनर्जी हमारे बॉडी को मिल जाती है इस रिएक्शन के थ्रू। तो देखा आपने यहाँ पे कितने सारे सिस्टम्स एक साथ काम कर रहे हैं, सही है। ये सारे थे हमारे ऑर्गन सिस्टम। अब हम लोग को जो नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूंगा, ठीक है, जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम लोग इस एनर्जी को फॉर्म करने की प्रोसेस के बारे में समझेंगे कि एक्चुअल में ये तो मैंने एक सिंपल सा रिएक्शन बता दिया था कि इतना सिंपल नहीं होता एनर्जी को फॉर्म करना। एनर्जी तीन स्टेप में फॉर्म होती है, ठीक है। कितने स्टेप स्टेप में फॉर्म्स होती है? तीन स्टेप में फॉर्म होती है। जनरली सबसे पहला जो स्टेप होता है उसे हम लोग कहते हैं ग्लाइकोलाइसिस, ठीक है। जो सबसे पहला स्टेप हम लोग पढ़ेंगे उसे मैं उसे मैं क्या कहूंगा? ग्लाइकोलाइसिस कहूंगा। जो नेक्स्ट स्टेप है उसे मैं कहूंगा टीसीए साइकिल, ठीक है। टीसीए साइकिल, टीसीए का फुल फॉर्म होता है ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, और इसी, इसी साइकिल को क्रेब्स साइकिल भी कहते हैं कुछ बुक्स में, ठीक है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ईटीसी, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर चेन रिएक्शन। ये तीन स्टेप में क्या होगा? एनर्जी प्रोड्यूस होगा, ओके, ठीक है। अब एक बात और याद रख लो कि जो लास्ट वाला साइकिल होता है, ईटीसी वाला साइकिल होता है, ठीक है, उसी के अंदर सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन की जरूरत होती है। सिर्फ और सिर्फ ऑक्सीजन की जरूरत कौन से साइकिल में होती है? ईटीसी वाले पार्ट में होती है। इसका मतलब ग्लाइकोलाइसिस में ऑक्सीजन नहीं लगता और क्रेब्स साइकिल के अंदर ऑक्सीजन नहीं लगता। तो इतना याद रखना कि हमेशा जब एनारोबिक रेस्पिरेशन होती है, एनारोबिक रेस्पिरेशन और एरोबिक रेस्पिरेशन दो टाइप की चीजें होती है। एरोबिक रेस्पिरेशन मतलब क्या? जहां पे ऑक्सीजन लग रही है, और एनारोबिक रेस्पिरेशन मतलब क्या? जहां पे ऑक्सीजन नहीं लग रही है। तो अगर ऑक्सीजन लग रही होगी, ठीक है, जो ऑर्गेनिज्म ऑक्सीजन के थ्रू रेस्पिरेशन कर रहा है उसके अंदर ईटीसी साइकिल चलेगी, क्योंकि ईटीसी के अंदर ही सिर्फ ऑक्सीजन का यूज होता है। लेकिन जिनके अंदर ऑक्सीजन का यूज नहीं होता, जैसे छोटे छोटे बैक्टीरिया होते हैं ना, साइनोबैक्टीरिया, उनके अंदर ऑक्सीजन का यूज नहीं होता, ठीक है, वो ऑक्सीजन के थ्रू रेस्पिरेशन नहीं करते, तो उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ ग्लाइकोलाइसिस चलेगी। फिर आप, आप पूछोगे कि सर क्रेब्स साइकिल क्यों नहीं चल रही, क्योंकि क्रेब्स साइकिल भी तो विदाउट ऑक्सीजन चलेगी। तो जब मैं आपको डीप में पढ़ाऊंगा ना तब आपको समझ में आएगा, क्योंकि उसके अंदर क्रेब्स साइकिल के अंदर दो मेन कंपोनेंट फॉर्म होते हैं, NADPH2 और FADPH2, ये फॉर्म होते हैं, आपको समझ में आएगा, सब कुछ समझ में आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें बहुत ही ज्यादा जरूरी होती है ईटीसी के अंदर। जब ये NADPH2 और FADH2 ETC के अंदर एंटर करते हैं ना, तो वही आगे चल के एटीपी बनाते हैं। इतनी बातें क्लियर है। तो ये जनरल सा इंट्रोडक्शन था इस लेसन का। नेक्स्ट वाले वीडियो में, जो अगला वीडियो में अपलोड करूंगा, उसमें हम लोग मेन इस ये जो एनर्जी कैसे फॉर्म होता है वो हम लोग सीखेंगे। तो आई होप आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर से करना, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो अगर अगर आपको नेक्स्ट वीडियो भी चाहिए और अगर आपने बेल आइकन को ऑल पे नहीं किया तो बेल आइकन को ऑल पे कर लो, तभी आपको नोटिफिकेशन आएगी नेक्स्ट वीडियो की, ठीक है। तो मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।